हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं कि लोग कैसे लोगों को नकारात्मक बातें सुनाते हैं और लोगों के दिमाग में कैसे नकारात्मक बातें डालते हैं कि वो अपने लक्ष्य को हासिल ही नहीं कर पाते हैं। फ्रेंड्स, हम जिस समाज में रहते हैं वहाँ पर क्या होता है, सिर्फ हमें दस परसेंट लोग ही सपोर्ट करते हैं कि हम आगे बढ़ें। बाकी नाइन्टी परसेंट लोग ऐसे होते हैं कि हमें कोई सपोर्ट नहीं करेंगे आगे बढ़ने के लिए, बल्कि हमें डीमोटिवेट करते हैं कि तुम ये क्या कर रहे हो, तुम ऐसे नहीं ऐसे करना चाहिए, क्योंकि वो ये ही नहीं चाहते कि हम आगे बढ़ें। तो मैं आपको आज एक स्टोरी के माध्यम से बताऊंगी कि कैसे हमें लोगों की बातों को अनसुना करना है और अपने लक्ष्य को हासिल करना है, क्योंकि कोई हमें सपोर्ट नहीं करेगा तो हमें क्या करना है, लोगों की बातों को अनसुना कर देना है और अपने लक्ष्य को हासिल करना है। तो एक बार की बात है, एक प्रतियोगिता होती है। उस प्रतियोगिता में ये होता है कि लोगों को सीधे पहाड़ पर चढ़ना है। अब प्रतियोगिता में भाग लेने के लिए तो बहुत सारे पार्टिसिपेट आ गए, वहाँ पर लोगों ने पार्टिसिपेट किया। अब प्रतियोगिता हो रही थी, वहाँ पर देखने वालों की भीड़ भी बहुत इकट्ठा हो गई और जो वहाँ का माहौल था वो बहुत अच्छा हो गया। हर तरफ शोर ही शोर था। जिन्होंने उस प्रतियोगिता में भाग लिया था, अब उन्होंने क्या किया, चढ़ना स्टार्ट किया। पहाड़ सीधा था और किसी को भी यकीन नहीं हो पा रहा था कि कोई सफलता को हासिल करेगा। अब उस भीड़ में लोग तरह तरह की बातें करने लगे। अरे ये तो बहुत मुश्किल काम है, कोई भी सीधे पहाड़ पर नहीं चढ़ पाएगा और सफलता का तो कोई सवाल ही नहीं बनता कि कोई सफल हो पाएगा, इतने सीधे पहाड़ पर कोई कैसे चढ़ेगा। और हुआ भी यही, जो भी आदमी कोशिश करता वो थोड़ा ऊपर जाकर नीचे गिर जाता। कई बार लोग गिरे, दो तीन लोग ऐसे थे कि गिरते रहे और चढ़ते रहे, लेकिन वो भी क्या हो रहे थे, असफल होते। लेकिन उसी प्रतियोगिता में एक प्रतियोगी ऐसा भी था जो बार बार गिर रहा था और गिरने के बाद भी उसी जोश के साथ ऊपर चढ़ते जा रहा था और वो लगातार कोशिश करते जा रहा था ऊपर चढ़ने की, और आखिर वो पहाड़ पर पहुंच गया और उसने प्रतियोगिता जीत ली। अब जब वो जीत गया तो सभी को आश्चर्य हुआ कि इसने कैसे मतलब कोई जीत हासिल कर ली, कैसे जीता। अब सब उसको घेर कर खड़े हो गए और पूछने लगे, तुमने इतना मुश्किल काम कैसे किया, क्या तुम्हें तुमने अपना लक्ष्य प्राप्त करने के लिए कौन सी शक्ति अपनाई, कौन।
हमें भी तो बताओ, ऐसी क्या शक्ति थी जिससे तुमने सफलता हासिल कर ली? तभी पीछे से एक आवाज़ आती है तो वो क्या बोलता है वो आदमी? उस आदमी, वो आदमी बोलता है, अरे, वो बहरा है, उसको कुछ सुनाई नहीं देता। और इस कहानी का मतलब क्या था कि जब हम दूसरों की नकारात्मक बातें सुनते रहते हैं तो हम अपना मनोबल खो देते हैं। अब उस प्रतियोगिता में जितने भी प्रतिभागी थे जिन्होंने पार्टिसिपेट किया था, वो लोगों की बातें सुनते रहे, क्योंकि लोगों ने सपोर्ट नहीं किया उनको ऊपर चढ़ने के लिए, सिर्फ उनको डिमोटिवेट किया, अरे कैसे चढ़ेंगे, कितना मुश्किल काम है। तो हमारा समाज, हम जिस समाज में रहते हैं, वो भी हमें यही करता है, डिमोटिवेट करता है कि हम आगे ना बढ़ पाएँ। लेकिन हमें उस प्रतिभागी की तरह क्या करना है, जिसने प्रतियोगिता जीती उसकी तरह बहरा हो जाना है कि हमें कुछ सुना ही नहीं देता है, तभी हम अपने लक्ष्य को हासिल कर पाएंगे। और आज के समय में कोई चाहेगा भी नहीं कि आप आगे बढ़ो। सिर्फ लोग हमारे दिमाग में क्या करते हैं, नकारात्मक बातें इतनी भर देते हैं कि हमारा मनोबल ख़त्म हो जाता है और हम अपना लक्ष्य हासिल ही नहीं कर पाते हैं। तो फ्रेंड्स, लोगों की नकारात्मक बातें ना सुने, लोगों की नकारात्मक बातों को अनसुना कर दें और अपने लक्ष्य को हासिल करें। फ्रेंड्स, अगर आपको स्टोरी पसंद आई है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए, जिससे आने वाली नई नई वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और अगर इस स्टोरी में कोई कमी रह जाती है तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइए, नेक्स्ट स्टोरी में हम उसको सुधारेंगे अपनी गलती को। ओके, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ओके।